नमस्कार, मैं मोनिका भारती, The leader Hindi के इस खास बुलेटिन में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर। Ukraine से Mumbai पहुंची 7वीं फ्लाइट, एक सौ बयासी भारतीय नागरिक वतन लौटे। मंगलवार सुबह एयर इंडिया की 7वीं फ्लाइट एक सौ बयासी भारतीय नागरिकों को लेकर Romania के बुखारेस्ट से Mumbai पहुंची है। रूस और Ukraine के बीच जंग का आज छठा दिन भी जारी है। जानकारी के मुताबिक एयर इंडिया का विमान Mumbai एयरपोर्ट पर पहुंचा, जहां इन भारतीय नागरिकों का केंद्रीय मंत्री नारायण राणे ने स्वागत किया। बता दें, बीते दिन बुडापेस्ट की छठी फ्लाइट 240 भारतीय नागरिकों को लेकर दिल्ली पहुंची, जिसकी जानकारी विदेश मंत्री एस जयशंकर ने दी। सरकार के इस ऑपरेशन के तहत अब तक 1100 से ज्यादा भारतीयों को भारत वापस लाया जा चुका है। महाशिवरात्रि के मौके पर प्रियंका गांधी पहुंची शिव मंदिर। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने आज महाशिवरात्रि के मौके पर लखनऊ के बेहसा स्थित सिहारी शिव मंदिर में भगवान शिव के दर्शन कर पूजा अर्चना की। इस दौरान वहां उनके समर्थक मौजूद रहे। प्रियंका गांधी ने शिवलिंग पर जल चढ़ाया और सभी के सुख शांति की कामना की। प्रियंका गांधी ने लाइन में खड़े होकर भगवान शिव का दर्शन कर शिवलिंग पर फूल अर्पित किए। आपको बता दें, प्रियंका गांधी यूपी चुनाव को लेकर जगह-जगह रैलियां कर रही हैं। प्रियंका दर्शन के बाद सिद्धार्थनगर रवाना हुई। दर्शन के बाद प्रियंका गांधी ने आसपास मौजूद लोगों से मुलाकात भी की। योगी आदित्यनाथ का दावा, पांच चरणों में बीजेपी को मिल चुका है पूर्ण बहुमत। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दावा किया है कि राज्य विधानसभा चुनाव के शुरुआती पांच चरणों में भारतीय जनता पार्टी को पूर्ण बहुमत मिल चुका है और छठे चरण में वह 300 से अधिक सीटें जीतने के लक्ष्य को हासिल करेगी। मुख्यमंत्री ने एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि जनता ने घोर परिवारवादियों को ठुकरा दिया है और गोरखपुर के हर बूथ पर कमल खिलना तय है। बीजेपी पर बरसे अखिलेश यादव, शिक्षा मित्रों को लेकर किया यह बड़ा वादा। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बस्ती में चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए बीजेपी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा, बीजेपी का प्रत्याशी चाहे चंपी करा ले, 700 बार उठक बैठक लगा ले, उनको वोट नहीं मिलने वाला है। बीएड टेट वाले 5 सालों से भर्ती का इंतजार कर रहे हैं, सरकार बनने पर इनका समायोजन किया जाएगा। 22 राउंड गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंजी दिल्ली, इनकाउंटर के बाद दो शार्प शूटर गिरफ्तार। दिल्ली पुलिस ने गैंगस्टर काला जठेड़ी और गोल्डी बरार के दो शार्प शूटरों को इनकाउंटर के बाद गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार शूटर्स के नाम परविंदर उर्फ काला और टोनी है। इनके पास से दो पिस्तौल और एक दर्जन कारतूस भी बरामद हुए। ये दोनों शूटर्स गैंगस्टर सुनील उर्फ टिल्लू ताजपुरिया और दिल्ली पुलिस के एक सिपाही की हत्या के मकसद से आए थे। आपको बता दें, दिल्ली के लाहौरी गेट में करीब 24.7 लाख रुपए की लूट, बेरी झज्जर हरियाणा में 35 लाख रुपए की लूट, सदर झज्जर में 7 लाख की लूट के मामले में भी फरार चल रहे थे।
रोहित शर्मा के टेस्ट कप्तान बनते ही बड़ी टेंशन। रोहित शर्मा हाल में ही टीम इंडिया के टेस्ट कप्तान बने हैं और अभी तक बतौर कैप्टन उन्होंने अपना पहला मैच नहीं खेला है, लेकिन उससे पहले ही रोहित के सामने ये चुनौतियां आ गई हैं कि कैसे वह टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल तक का रास्ता तय करते हैं। बता दें, साउथ अफ्रीका और न्यूजीलैंड के बीच टेस्ट खत्म होने के बाद पॉइंट टेबल में बदलाव हुआ है। टीम इंडिया के लिए फाइनल की राह मुश्किल होने लगी है। न्यूजीलैंड के क्राइस्ट चर्च में खेले गए दूसरे टेस्ट मैच में साउथ अफ्रीका ने शानदार खेल दिखाते हुए मेजबान न्यूजीलैंड को मात दे दी। इससे आईसीसी की टेस्ट चैंपियनशिप पॉइंट टेबल में भी बड़ा बदलाव हुआ है, जो टीम इंडिया के लिए अहम है। फिलहाल आज के बुलेटिन में इतना ही। अन्य अपडेट्स के लिए देखते रहिए The leader Hindi.